वीडियो एडिटर की जरूरत हर किसी को पड़ती है, खास तौर से जब भी आपको सोशल मीडिया पे कोई वीडियो अपलोड करनी होती है तो उसकी एडिटिंग के लिए या फाइनल टच देने के लिए एक वीडियो एडिटर की जरूरत होती है। काफी सारे फ्री में वीडियो एडिटर आपको मिल जाएंगे गूगल प्ले स्टोर पर, लेकिन उसमें आपको हमेशा जो उनका लोगो होता है वो आपकी वीडियो में दिखाई देगा, यानी कि एक तरह का उनका मार्क, जिससे आपकी वीडियो का परफॉर्मेंस जो है, लुक है, वो खराब हो जाता है। तो आप क्या करते हैं कि पेड वीडियो एडिटर खरीदते हैं जिसमें उनका लोगो नहीं होता फाइनल वीडियो में, उसका उपयोग करते हैं। तो वहां पर आपको पैसे देने पड़ते हैं और बहुत सारे आपको फ्री में एप्लीकेशन भी मिल जाएंगे जो कि आपको विदाउट लोगो वीडियो एडिटिंग की सुविधा देते हैं, लेकिन उसमें ऐड बहुत आती है। अब दिक्कत ये होती है कि ये जितने भी वीडियो एडिटर बने हैं, अधिकतर जब से यूट्यूब आया है उसके बाद से और ज्यादा हो गए, क्योंकि सबसे ज्यादा वीडियो एडिटिंग यूट्यूब के लिए होती है। अब फेसबुक, इंस्टाग्राम के लिए भी होती है। तो यहां पर यूट्यूब ने खुद का वीडियो एडिटर लॉन्च कर दिया है। जी हां, खुद का वीडियो एडिटर, एडवर्टीजमेंट उसमें नहीं रहेगी, बहुत ही सिंपल है और बहुत ही काम का है। साथ ही साथ कंपनी का कोई भी लोगो आपका वीडियो की फाइनल टच में नहीं आएगा। ये बनाया है उन लोगों के लिए जो वीडियो एडिटिंग करना चाहते हैं और फ्री में एप्लीकेशन यूज करना चाहते हैं, साथ ही साथ चाहते हैं कितनी भी बड़ी वीडियो वो बना दें लेकिन उसमें लोगो ना आए, मार्क ना आए, वाटर मार्क ना आए, तो यहां पर आप यूज कर सकते हैं गूगल का ट्रस्टेड प्रोडक्ट। ये क्या चीज है? देखो, वैसे तो बहुत सारे एप्लीकेशन हैं, लेकिन सभी कुछ ना कुछ लिमिटेशन होती है। किसी में आपको बैकग्राउंड दिक्कत हो जाएगी, किसी में आपको टेन मिनट की वीडियो केवल फ्री में एडिट करने की वो परमिशन होती है, किसी में आपको वाटरमार्क देखने को मिलता है। तो यहां पर हम सर्च करेंगे यूट्यूब का, यूट्यूब का यूट्यूब क्रिएट नाम से एक नया एप्लीकेशन आ गया है। मैं आपको पास से दिखा देता हूं। YouTube क्रिएट गूगल का प्रोडक्ट है जो कि मैंने इंस्टॉल कर रखा है और मैं तो अपनी काफी सारी वीडियो इसी से एडिट कर रहा हूं। चलिए दोस्तों, बात करते हैं इसके बारे में। तो यहां पर मैंने इसको इंस्टॉल कर रखा है, आप इसको इंस्टॉल करके ओपन कर लीजिए और यहां पर कुछ इस तरह का आपको एक प्रोजेक्ट मैंने अभी बनाया था और एक प्रोजेक्ट नया हमें बनाना है। तो यहां पर जैसे ही क्लिक करेंगे, वीडियो और फोटो में से जो भी आपके मोबाइल फोन में होगा कोई भी आपको सेलेक्ट करना होगा। तो मैं यहां पर एक वीडियो सेलेक्ट करना चाहता हूं, मैं एक वीडियो सेलेक्ट करूंगा।
यहाँ पर मैं एक वीडियो ये सेलेक्ट कर लेता हूँ। वीडियो सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर इस तरह का एक फॉर्मेट आ गया है। अब यहाँ पर आप इसको अगर कट करना चाहते हैं तो कट कर सकते हैं। Overlay, text, sticker, sound add कर सकते हैं, वॉइस ओवर कर सकते हैं, कैप्शन ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा अगर वीडियो को सेलेक्ट करेंगे तो आप इसमें फिल्टर भी लगा सकते हैं, इफेक्ट भी लगा सकते हैं। इफेक्ट देखिए, काफी सारे इफेक्ट आपको यहाँ पर मिल जाएँगे, आप किसी का भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पर मान लीजिए मैंने लगाया तो इस तरह का इफेक्ट हो गया, मैंने ये वाला लगाया तो इस तरह का इफेक्ट हो गया, ये वाला लगाया तो इस तरह का इफेक्ट हो गया। अब मैं इसको रीसेट करूँगा, यानी पहले के तैसा। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर फिल्टर लगाता हूँ। फिल्टर में आप ये यूज कर सकते हैं, बहुत सारे फिल्टर हैं, ये यूज कर लीजिए, ये और कलर ज्यादा हो जाएगा। इस तरह से आप यहाँ पर फिल्टर यूज कर सकते हैं। अगर लग रहा है कि जो भी चीज यूज करना है उसको हटाना है तो रीसेट कर दीजिए, तो जैसे फॉर्मेट में पहले था वैसे ही आ जाएगा। अब यहाँ पर इसके अलावा इफेक्ट हो गया, आप इसके कलर को एडजस्ट कर सकते हैं, ब्राइटनेस कर सकते हैं, कॉन्ट्रास्ट कर सकते हैं। यहाँ पर ये देखिए, और कलर कॉन्ट्रास्ट कर सकते हैं, ब्राइटनेस कर सकते हैं, कम ज्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर इस तरह से डन कर देंगे तो वो चीज अप्लाई हो जाएगी। इसके बाद रोटेट कर सकते हैं इमेज को, रिप्लेस कर सकते हैं, रीअरेंज कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, इसका डुप्लीकेट भी ला सकते हैं। यहाँ पर हमने इसका एक डुप्लीकेट भी ले लिया। इस तरह से आप काफी सारी चीजें कर सकते हैं। ओवरले हम यहाँ पर करेंगे, हम एक और इमेज ले लेंगे, यहाँ पर एक और वीडियो ले लेंगे, एक वीडियो ले ली, ये भी हम यहाँ पर सेट कर सकते हैं, यहाँ छोटी वीडियो हम सेट कर सकते हैं। तो ऐसी चीज इसमें दी गई है कि बहुत सारी एप्लीकेशन आपको दी गई है। टेक्स्ट लिखना है, यहाँ पर टेक्स्ट इफेक्ट में बहुत सारे एप्लीकेशन है, बहुत सारी तरह के। अदर मैंने काफी सारे वीडियो एडिटर यूज किए हैं, उनसे ज्यादा यहाँ पर टेक्स्ट दिया गया है, बहुत सारी चीजें दी गई हैं जो कि हमारी वीडियो को और काम की बनाती हैं। तो यहाँ पर स्टिकर आपको चाहिए, स्टिकर है, जीआईएफ है, इमोजी है, ऐसी चीजें हैं। साउंड है, यहाँ पे सबसे बड़ी साउंड की बात होती है तो साउंड आप जो YouTube का फ्री का ऑडियो प्लेटफॉर्म है विदाउट कॉपीराइट वाला, उसको यूज कर सकते हैं। वो सारे गाने यहाँ पर कॉपीराइट कोई भी आपको म्यूजिक नहीं मिलेगा, साउंड इफेक्ट मिल जाएगा। तो ये सारी चीजें आप यहाँ पर करके एक अच्छी खासी वीडियो यहाँ पर तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगी एक अच्छी खासी वीडियो तैयार। और इस चीज का आगे आने वाले दिनों में और भी इसमें एक्स्ट्रा फीचर्स जुड़ने वाले हैं। अभी तो ये बीटा तौर पर लॉन्च किया गया है, यानी अभी इसकी टेस्टिंग चल रही है, और भी इसमें कमाल के फीचर्स ऐड होने बाकी हैं।
इस महीने में ही एक पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा और आगे भी आपको बहुत कुछ देखने को मिलेगा। सबसे बड़ी बात है, कितनी भी बड़ी आप वीडियो एडिट करें, कोई आपको वाटरमार्क नहीं देखने को मिलेगा, वीडियो लिमिट नहीं मिलेगी, हर तरह का एकदम हाई क्वालिटी में आप वीडियो यहां पर एडिटिंग करके प्रोड्यूस कर सकते हैं और डायरेक्टली चाहे तो अपने यूट्यूब चैनल पर इसको अपलोड भी कर सकते हैं, कहीं और जाने की जरूरत नहीं है। वीडियो अच्छी लगी है, इंफॉर्मेशन अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।